Himachal Pradesh public service commission अब पेंडिंग रिजल्ट को धीरे धीरे से निकाल रहा है, बट लोगों के मन में अभी एक और सवाल है कि ज्वाइनिंग कब होगी, कितने दिनों बाद होगी या महीनों बाद होगी, जैसे ही रिजल्ट निकलता है, या फिर आप पेंडिंग रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं तो अगर रिजल्ट आता है तो डिपार्टमेंट को जो डॉक्यूमेंट जाता है तो कब तक आपका जो ज्वाइनिंग की जो डेट है वो आने की पॉसिबिलिटी रहती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो हम चर्चा करेंगे उन जो कैंडिडेट के सवाल थे जो हमने प्रीवियस में वीडियो बनाई थी। तो कैंडिडेट के सवाल यानी आप सभी को पता ही होगा कि पुलिस भर्ती और फॉरेस्ट गार्ड भर्ती कब आएगी, इसके रिगार्डिंग में मैंने पहले वीडियो बनाया था। तो उसके सवाल, जो भी कैंडिडेट के सवाल थे हमारे चैनल के थ्रू, माध्यम के थ्रू जो भी सवाल कर रहे थे उनका आंसर हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखें। मेरा नाम है महेंद्र और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं hpkalerts में। तो welcome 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 hpkalerts में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो पेंडिंग रिजल्ट जो है इसकी होड़ देख सकते हैं आपकी, बहुत ही मुश्किल मुश्किल हालातों के बाद ये पेंडिंग रिजल्ट आ रहे हैं। और ये जो पेंडिंग रिजल्ट है एक ही साथ में पेंडिंग रिजल्ट को निकालना थोड़ा सा मुश्किल है स्टाफ की कमी के होने के कारण। और भी अगर बात की जाए तो एक एक रिजल्ट आपका एक एक हफ्ता इसको लग जा रहा है या फिर पंद्रह पंद्रह दिन जो है पब्लिक सर्विस कमीशन इसको लगा रहा है। जिसमें कम वैकेंसीज हैं उनका रिजल्ट बहुत जल्दी आ जाना चाहिए, पर तब भी इसको बहुत ही टाइम टाइम लग रहा है। बट ये प्रोसीजर जारी हो चुका है। और रही बात डॉक्यूमेंटेशन की, तो डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो डॉक्यूमेंटेशन के भी सवाल बहुत सारे आ रहे थे कि कौन करेगा, कैसे होगी। Himachal Pradesh public service commission तो डॉक्यूमेंट ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराता था, तो हमीरपुर बोर्ड जो ऑफलाइन डॉक्यूमेंटेशन करवाता था, और पब्लिक सर्विस कमीशन क्या था कि अब ऑनलाइन ही डॉक्यूमेंट पहले ले लेता था, फिर उसके बाद जो है रिजल्ट अनाउंस होता था। बट अभी अगर बात करें तो हमीरपुर के जितने भी पेंडिंग रिजल्ट हैं उनकी डॉक्यूमेंटेशन का जिम्मा भी पब्लिक सर्विस कमीशन को दे दिया गया है और वहां से अभी रिजल्ट जो है धीरे धीरे से आ रहे हैं। जिस तरह से हमारा अगर देखा जाए तो एक hydro mechanical का जो एक एग्जाम था उसकी डॉक्यूमेंटेशन में जो है सिर्फ आ, मतलब हफ्ते के बाद ही उसका रिजल्ट अनाउंस कर दिया गया। उसमें हालांकि कम पोस्टें थी। बट अगर अदर पोस्ट की बात की जाए, एसएससी और इलेक्ट्रिशियन की जो डॉक्यूमेंटेशन है जो कि विजिलेंस की इंक्वायरी में नहीं है, यानी सिर्फ एक ही इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल का जो एग्जाम है वो विजिलेंस की इंक्वायरी में फंस चुका है, वो है लाइनमैन। और अगर बात करें और ड्राइंग मास्टर की, तो ड्राइंग मास्टर का भी विजिलेंस की इंक्वायरी में है। अब ड्राइंग मास्टर की बात करें तो उसके बारे में भी हम धीरे धीरे से इस वीडियो में आगे चलकर हम बात करेंगे, क्योंकि हमारे पास क्यू एन ए है। तो लोगों के जितने भी सवाल रहते हैं वो आप जरूर से कमेंट पे कर दिया करें, ताकि जितनी भी इंफॉर्मेशन है मैं आपको इकट्ठी करके दे सकूं। देखिए, एक कॉन्टैक्ट बनाना होता है और कॉन्टैक्ट के थ्रू ही मैं आपके पास जो इंफॉर्मेशन है वो लाता हूं। तो इसके लिए वीडियो को जरूर से लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर से शेयर करें। तो अभी हम बात करें तो मेरी जो बात हुई तो हिमाचल प्रदेश में जो आपका एमएनटी एमएनटी इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिकल का जो एग्ज़ाम था उसका रिजल्ट आया, तो उसमें हमारे जहां मैं पढ़ा हूं तो वहां के इंस्टीट्यूट से हमारे दो बच्चे जो है वो लगे हैं। तो दो दो लड़के जो लगे हुए हैं तो उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने बताया कि ये जो उन्होंने एक नंबर दिया, अभी मैं आपको डिस्प्ले में बताता हूं कि वह कौन सा नंबर है जो मुझे उन्होंने प्रोवाइड किया। तो आप डिस्प्ले में देख सकते हैं zero one seven seven two eight zero nine three six six एक एक नंबर है जो कि डिपार्टमेंट का है, एमएनटी, ये सिर्फ एमएनटी वालों के लिए है। तो इस पर आप कॉल करके पूछ सकते हैं कि कब इनकी ज्वाइनिंग होगी। तो यहाँ से कॉल करके उस कैंडिडेट ने बताया कि आपकी जो ज्वाइनिंग होगी उसके लिए जो है लगभग एक और महीना लग जाएगा, यानी एक महीना, यानी तीन तारीख को उनका एमएनटी का रिजल्ट आया तो तीन तारीख से लेकर अभी तक जो है एक महीना होने को है और एक महीना और लग जाएगा, यानी लगभग एक दो महीने में अगर हम प्रीवियस बात करें तो डिपार्टमेंट से अगर टाइम जितना लगता है ये सिर्फ डिपार्टमेंट डिसाइड करता है। बट आपके लिए मैं ऐसी इंफॉर्मेशन लाता रहता हूं ताकि आप पता कर सकें कि आपकी ज्वाइनिंग जो है कब जैसे हो सकती है। तो इसके लिए जरूर से वीडियो को लाइक करें। जिनका भी एमएनटी में हुआ है या किसी पेंडिंग रिजल्ट में हुआ है तो आप जरूर से वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और सपोर्ट कर दीजिएगा, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही मैं आगे जो है वीडियो बनाता रहता हूँ। और मैंने आपको एक वादा किया था कि जो हमारे जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर यानी जो आपके विक्रमादित्य जी हैं, उन्होंने अपना जो व्हाट्सएप नंबर है उनका कह, कह लीजिए, या फिर उन्होंने कुछ ऐसा एक व्हाट्सएप नंबर क्रिएट किया है जहां पर आप अपनी शिकायतें भेज सकते हैं। तो वो व्हाट्सएप नंबर भी आपको डिस्प्ले हो रहा है जो है आपका nine three one seven nine zero zero six six three. यहाँ पर आप अपनी शिकायतें, कोई भी शिकायत हो वो दर्ज कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें तो पेंडिंग रिजल्ट के बारे में अगर अभी हम क्यू एन ए करने वाले हैं तो अभी जितनी भी बातें थी मैंने आपको बता दी कि जो ज्वाइनिंग कब होगी तो उसका आप कैसे पता कर सकते हैं। तो अभी Q N A Q N A की बात करते हैं तो जो भी क्यू एन ए हमारे पास आए तो सर 980 कोड का रिजल्ट में कौन सी कमी है जो रिजल्ट आउट नहीं कर रहे हैं जबकि सीएम ने बोल दिया है। देखिए जो 980 ड्राइंग मास्टर का जो पोस्ट कोड है उसमें क्या है कि विजिलेंस इंक्वायरी बैठी थी तो उसमें पाए गए हैं कैंडिडेट, उसमें लीकेज पाई गई है तो उसमें एफआईआर हुई है और एफआईआर एक दो तीन एफआईआर हुई है, यानी लोग पकड़े गए हैं। तो अभी शॉर्ट आउट मामला कब होगा? अब देखिए आपका जो ड्राइंग मास्टर का जो एग्जाम है वो क्या है कि पहले जितने भी कैंडिडेट हैं उनकी लिस्ट पूरी तरह से खंगाल के जो विजिलेंस है कितनी देरी लगाएगा, कितना टाइम लगाएगा, ये तो आपको मैं पल पल की खबर देता रहता हूं और कितना टाइम लगाएगा एक तो मेरे को पता नहीं। बट अगर बात करें तो अगर विजिलेंस का पूरा इन्वेस्टिगेशन हो जाती है, जितने भी लोग पकड़े जाते हैं, कितना भी बड़ा रैकेट है उतना पकड़ा जाता है जिन जिनके पास जो पेपर आपका लीक हुआ है, तो वो पेपर उन, उस जो पेपर है उसकी क्लियरेंस विजिलेंस देगा गवर्नमेंट को कि इतने लोग पकड़े गए और इतने लोग आप बाहर कर दीजिए और इनकी जो डॉक्यूमेंटेशन हुई है फिर आप अपना डिसाइड कीजिए। इसको हमने रिपोर्ट जो बनानी थी वो हमने बना दी और आपको सौंप दी और फिर जो डिसीजन होगा वो सुक्खू सरकार यानी आपकी हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस सरकार का होगा, तो फिर वो कैबिनेट मीटिंग में होगा या सचिवालय में होगा, वो सुक्खू यानी सीएम सुखविंदर जी सुखविंदर जी ही डिसाइड करेंगे कि रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा। इसी तरह से ही लाइनमैन का रिजल्ट भी अभी एफआईआर हो चुकी है, उसमें पाया गया है कैंडिडेट, तो अभी तक अभी एसएसए अभी बचा हुआ है, इलेक्ट्रिकल अभी बचा हुआ है, तो इनके रिजल्ट तो आ जाएंगे। बट अगर हम बात करें तो लाइनमैन में अभी थोड़ी सी देरी लग सकती है। तो अगर हम बात करें, हाँ, अगर हम और भी और भी एग्जाम की बात करें तो ये जो भी विजिलेंस इंक्वायरी में जिन पे एफआईआर है उनमें उतना ही टाइम लगेगा जितना विजिलेंस उनमें और लोगों को खंगालेगी कि कितने इसमें इन्वॉल्व हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। और ये झूठे हैं एक नंबर के, इनके ऊपर विश्वास मत करना, जब सरकार में आए थे तो झूठ ही बोल रहे हैं। तो ये जो आ, कमेंट किया है तो अभी आप सभी को पता ही होगा कि हिमाचल प्रदेश में जब मैं प्रोटेस्ट के लिए गया था तो जो चीज़ें आपको सामने कैमरा में और मैं वहां पर सीएम सुखविंदर जी ने जो चीज़ें आप जो चीज़ें स्टूडेंट के साथ बोली वो मैंने रिकॉर्ड की, यानी मेरा भी एग्जाम था तो मैंने भी रिकॉर्ड किया। तो वहां पर क्या पता चला, तो वहां पर जो भी चीजें बताई सीएम सुखविंदर सुक्खू जी ने, उन पर जो डेट, जो फिक्स डेट बताते हैं कि अब तक आपका रिजल्ट निकल जाएगा, तो उस पर तो बिलीव मत ही कीजिए, क्योंकि अभी तक जितनी भी चीजें आप सभी को पता ही होगा कि जितनी भी गवर्नमेंट आती है जो बताती, जो बोलती कुछ और है, होता कुछ और है। पॉलिटिकल स्ट्रक्चर आप सभी को पता ही है। और डीएम का रिजल्ट निकालो तो डीएम अभी फंसा हुआ है, मैंने आप सभी को बता दिया। जिनमें एफआईआर नहीं हुई है उनकी डीवी कब होगी जो जांच से बाहर हैं। देखिए, जिनकी एफआईआर नहीं हुई है, अभी आप सभी को पता ही होगा कि पब्लिक सर्विस कमीशन थोड़ा सा स्लो है क्योंकि उसमें जो स्टाफ है उसकी कमी है। ऑलरेडी वो पब्लिक सर्विस कमीशन यानी क्लास ए और बी के एग्जाम भी करवा रही है, तो उसके साथ साथ उसको और जो जिम्मा बड़ा पड़ा है वो Himachal Pradesh staff selection commission का भी पड़ा है। तो इसमें हालांकि थोड़ी सी देरी हो सकती है, बट धीरे धीरे से जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो लगभग इस महीने में आप सभी का नोटिफिकेशन आ जाएगा। इलेक्ट्रिशियन जो इलेक्ट्रिशियन पावर हाउस या इलेक्ट्रिशियन का जो आपका एग्जाम की जो डीबी बची है या और जितने भी एफआईआर से बाहर हैं उनकी डीबी बची है, उनके लिए भी जरूर से जल्दी ही आपका डॉक्यूमेंटेशन के लिए नोटिफिकेशन जारी ये पब्लिक सर्विस कमीशन जो है बोर्ड ये आप अपनी साइट पे कर देगा और जब जब भी आएगा उसकी नोटिफिकेशन भी आपको हमारे चैनल के थ्रू मिल जाएगी। तो अगर आपको आज की अपडेट अच्छी लगी तो मुझे ज़रूर से बताइए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।